दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की दोस्तों लगातार मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट कह सकते हैं कि अनिल देशमुख के पीछे हाथ धोकर पड़ी हुई है। दरअसल अब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद में अनिल देशमुख को पांचवा सम्मन जारी कर दिया है। और दोस्तों सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि अनिल देशमुख को कल यानी कि 18 अगस्त को ncp ने अपने दफ्तर में बुलाया है सुबह 11 बजे पूछताछ के लिए। ईडी की तरफ से दोस्तों ये पांचवा सम्मन भेजा गया है। पिछले चार सम्मन में लगातार अनिल देशमुख जो है बहाने बनाते हुए दिखाई दिए। कभी उन्होंने बीमारी का बहाना बनाया, कभी उन्होंने उम्र का हवाला दिया और फिर लास्ट में उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट में उनकी दरअसल पिटीशन डाली हुई है एंटरिम प्रोटेक्शन के लिए, जब तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से वर्डिक्ट नहीं आता वो ईडी के सामने पेश नहीं होंगे। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने भी एंटरिम प्रोटेक्शन देने से सीधे तौर पर रिफ्यूज कर दिया है और इसी के चलते अब दोस्तों आज इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अनिल देशमुख के खिलाफ में कड़ी कार्रवाई करते हुए पांचवा सम्मन जारी कर दिया है और कल यानी कि 18 तारीख को उन्हें सुबह 11 बजे अनिल देशमुख को जो है पेश होने के लिए कहा गया है। दोस्तों ये समन इसलिए भी बहुत ही ज़्यादा अहम माना जा रहा है क्योंकि पहले अनिल देशमुख लेटर लिखकर बार बार सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला दे रहे थे कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब सारे के सारे जो दरअसल उन्होंने कानूनी दांव पेच अजमाए थे वो सारे के सारे फेल हो चुके हैं और अब देशमुख के पास में कोई भी रास्ता नहीं है। देशमुख के जो वकील हैं इंद्रपाल सिंह, उन्होंने यहां तक कह दिया है कि अब आत्मसमर्पण ही आखिरी जो है रास्ता है। तो दोस्तों कल अब अनिल देशमुख को ईडी के दफ्तर में जाना होगा। कल कोई भी बहाना नहीं चलेगा क्योंकि अब चाहे फिर वो उम्र का हवाला दें, कोरोना का हवाला दें, सुप्रीम कोर्ट के हवाले, ये सारे के सारे जो है बहाने अब पूरी तरीके से खत्म हो चुके हैं। इन सारी बहानेबाजी पर विराम लग चुका है। कल एनी how जो है उन्हें ईडी के दफ्तर में पेश होना पड़ेगा और कल दोस्तों ये भी पता चल जाएगा पूछताछ के बाद में कि दरअसल इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के समन भेजे जाने के बावजूद भी अनिल देशमुख क्यों सामने नहीं आए, किस बिल में लगातार दरअसल वो छिपे हुए थे, क्यों जो है छिपते छिपाते लगातार घूम रहे थे। तो कल ईडी के सामने दोस्तों अनिल देशमुख की किस्मत का फैसला हो जाएगा। अनिल देशमुख जेल जाएंगे 110%, क्योंकि आपको पता होगा कि जो अनिल देशमुख के जो पीए और पीएस थे, पर्सनल सेक्रेटरी और पर्सनल असिस्टेंट कुंदन शिंदे और संजीव पलांडे, उन लोगों को जो है पहले समन भेजा गया था और फाइनली फिर उन्हें जेल में डाल दिया गया। तो अनिल देशमुख को भी कल जो है तलब किया गया है पूछताछ के लिए और उम्मीद यही जताई जा रही है कि समन के बाद में अनिल देशमुख का सीधा रास्ता जेल की तरफ जाएगा। बहरहाल जो दोस्तों ईडी ने देशमुख के ऊपर कड़ी कार्रवाई की है पांचवा सम्मन भेजकर, इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।